विराट के किस सर्प्राइज से खुश हुई सई हलो दोस्तों आपने लॉग इन किया है फिल्मी बीट बात करें स्टाफरस के शोग गुम है किसी के प्यार में कि जहां आप देखने वाले हैं जल्दी अब जो विराट और सई के बीच में दूरिया आ रही हैं क्योंकि बार ब से इंजान है कि सब्से बड़ा सर्प्राइज जो है विराट को देने वाली है आप दो यह जानते हैं कि जो सब्से प्ता चलेंगे कि आने वाला तो बहुत जाती है विराट को अपने साथ आईस्क्रिम डेड़ पर उन दोनों के बीच में बात होती है पाक के लिए तो ये विराट की तरफ से आईस्क्रिम डेटी होती है लेकिन विराट जो है, वहाँ पर भी सही की तारिफ करता है जिस बाद से पाख काफ जाणा चिड़ जाती है लेकिन वहें पर सही घर पर उसकी तव्यत खराब होने लगती है जहां आश्विनी जो है उसका पूरा पूरा ख्याल रखती है वहीं आप देखेंगे कि कैसे जब विराट आता है तो सही के लिए आइस क्रिम लेकर आता है जिस सर्प्राइस से सही काफी जादा खुश हो जाती है विराट सही को बोलता है कि मैं तुम्हारे लिए फेवरेट आइस क्रिम लेकर आया हूं जिसे सुनकर जो है जो है सही काफी जाधा खुश हो जाती है लेकि जविराट सही उस आइस्क्रिम को पकड़ती है और बोलता है कि आइसक्रिम तो बिरस वास्रूम से क्यों लग रहा है साही की ऐसी हालत कैसे हो गई वहीं जब साही दुबारा वाश रूम में से आती है तो साही बताती है कि मुझे इस आइस क्रीम की स्मेल बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही है थैंक्यू मेरे लिए आप भी अच्छा नहीं रिप्राइज लेकर हैं लेकिन मुझे बिल्कुल भी इस आइस क्रीम खाने का मन नहीं कर रहा जिस बाद से विराट जो है शौक रह जाता है और उसे लगता है कि सही ने अपनी फेवरेट आइस क्रीम क्यों नहीं खाई वहीं जहां विराट को पता चलेगा कि सही की जो तव्यत है वो खराब है लेकिन सही की तव्यत किस वज़े से खराब है ये तो अभी कोई भी नहीं जानता लेकिन जब ये सारी सप्चाई सब के सामने आएगी तो विराट की खुशियों को तो जैसे ठीकाना नहीं रहने वाला है वहीं पाकी जो है बार बार जहां सही और विराट को दूर करने में लगी है वहीं विराट और सही जो है और ज्यादा पास आते जा रहे हैं आप देखेंगे कि कैसे जब विराट और पाकी आईस्क्रीम रेट पर जाते हैं और जब विराट सही का सपोर्ट करता है और विराट बोलता है कि तुम सही के बारे में गलत सोचती हो जितना तुम सही को गलत समझती हो उतनी वो है नहीं जिस बात से पाकी जो है वहें पर जलने लगती है अब पाकी विराट को बोलती है कि चलो घर चलते हैं तुम्हारी बीवी तुम्हारा इंतिजार कर रही होगी तो ये सुनकर विराट जो है वो भी तो ये समझ जाता है कि जो पाकी है वो भी कितना जादा जलती है लेकिन कब आईगी पाकी की सारी सचाई और कब पता लगेगा विराट को कि सही प्रेगनेंट है तो ये सारी सीजन देखकर सीहल में काफी ज़ादा इंटरस्ट आने वारा है दोस्तों फिलाल इस वीडियो में इतना ही टीवी और बॉलिवुट की तमाम अपडेट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजे अगर आप ये वीडियो हमारा फेस्बूक पेज पर देख रहे हैं तो इसे फालो और लाइक करना न भूले